गणेशाय नमः, ज्येष्ठ देवताय नमः, जय कुल देवताय नमः। मेरा नाम आचार्य ध्यानी। आज हम बात करेंगे तुला राशि वालों के बारे में। उससे पहले सभी को राम राम, जय सीताराम। यहाँ वीडियो ज़रूर देखें, आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और मैं जो राशि होते हैं उसके बारे में मैं उपाय बताता हूँ। देखो, कर्म करना ज़रूरी है और हमारा जो ज्योतिष शास्त्र है बहुत शक्तिशाली शास्त्र माना जाता है। और ज्योतिष शास्त्र पहले ही पंचांग में दर्शा देते हैं, पंचांग में बता देते हैं कि ग्रहण दोष कब लगने वाला है और सूर्य ग्रहण कब लगने वाला है। तो आप समझ सकते हो कि छः महीना साल भर में जो पहले छप जाता है उसमें आपको क्लियर दिन भी बता देंगे कि इस दिन ग्रहण लगने वाला है और यहाँ तक कि समय भी बता देंगे आपको। तो आप समझ सकते हो कि इसलिए भरोसा करें ज्योतिष शास्त्र पर। और आप बात करते हैं चौदह अगस्त 2023 से इकतीस अगस्त 2023 तक, यानी कि 18 दिनों के राशिफल तुला राशि वालों का। और अब बात करते हैं हम तुला राशि के स्वामी होते हैं शुक्र ग्रह। आपको आपको पता होना चाहिए कि हमारा जो स्वामी है शुक्र ग्रह है, कौन से घर में बैठे हुए हैं, कौन से घर में बैठे हैं, मित्र के घर में बैठे हैं या अपने घर में बैठे हैं या नीच राशि में बैठे हुए हैं, तो यह जानकारी प्राप्त होनी चाहिए। तो हम बात करते हैं कि शुक्र तुला राशि के स्वामी शुक्र ग्रह होते हैं और उनके घर में केतु ग्रह बैठे हुए हैं। आप समझ सकते हो कि शुक्र के घर में केतु ग्रह बैठे हुए हैं। केतु ग्रह वैसे कष्टदायक ग्रह नहीं होता, परंतु राहु के साथ, राहु के दृष्टि पड़ने से वो भी पाप के समान फल देते हैं। तो केतु ग्रह बैठे हैं, साथ में राहु की, राहु ग्रह की दृष्टि पड़ रही है, ठीक है। तो जिस कारण राहु की नज़र पड़ रही है उस घर में, किनके घर में, शुक्र के घर में, तो जिस कारण बहुत कष्ट उठाने पड़ेंगे हर क्षेत्र में, चाहे बच्चा हो, चाहे नौकरी करने वाले हो, चाहे जिनकी विवाह नहीं हो रहा उनके लिए रिश्ता ढूंढे तो उन्हें भी कष्ट आएगा, रुकावटें आएगी। तो अनेकों प्रकार के रुकावटें आएंगे। विशेष रूप से उन्हें धोखा मिलेगा तुला राशि वालों के लिए। धोखा की जैसे कि धोखा कितने प्रकार के धोखे होते हैं। आपने किसी को पैसा दे रखा है या इस समय आप पैसे दे देते हो तो वो पैसा आपको नहीं मिलेगा, तो इस तरीके से धोखा मिलेगा आपको, तो धोखे से बचे।
ध्यानपूर्वक विश्वासपूर्वक करें कि मतलब कौन कैसा है, उसके पहले से डिटेल जान लिए कि कैसा है क्या है, और ये चीज़ें आप ध्यान करें। और ऐसा नहीं कि नुकसान, देखो जहाँ नुकसान होता है वहाँ फ़ायदा भी होता है, जहाँ फ़ायदा होता है वहाँ नुकसान भी है, समझ रहे हो। प्रकृति में मतलब ये मान के चलो कि जैसे कहीं भी है, अब हम अपनी सुविधा के लिए पहाड़ों में सड़क बना रहे हैं तो हमारे लिए फ़ायदा भी है नुकसान भी है, क्योंकि वो क्या होता है बरसात में टूट जाती है सड़क तो कितने कितने गांव में ऐसा होता है परेशानी भी हो जाती है, पत्थर आ जाते हैं घरों के ऊपर। तो वही चीज़ है, जैसे अब चंद्रमा है तो हमारे वैज्ञानिक इतनी मेहनत करे चंद्रमा में भेज रहे हैं, पर क्या है कि परेशानी भी है चंद्र, क्योंकि प्रत्यक्ष देवता है चंद्रमा ज्योतिष शास्त्र के अनुसार। तो जब चंद्रमा पे छेड़छाड़ी कर रहे हैं, हमारा भारत अन्य देश भी छेड़छाड़ी कर रहा है, ठीक है, चंद्रमा पे, तो क्या होता है कि अनेकों प्रकार के सामना भी करना पड़ता है, दुष्प्रभाव का सामने भी करता है, अनेकों जगह से अब बाढ़ आएगी, है ना, बहुत जगह बाढ़ आने वाली है अब, तो जिस कारण मतलब ये परेशानी होती है। तो वही चीज़ हम क्या करते हैं कि यही मतलब फ़ायदा भी तो नुकसान भी है, हमारे लिए फ़ायदा भी है, हमारा देश मतलब इतना बड़ा वैज्ञानिक बहुत पावरफुल होते हैं, बहुत हमारे लिए फ़ायदा भी होता है बहुत ज़्यादा। वैज्ञानिक के कारण हमें अनेकों प्रकार के जो बीमारी आते हैं, जो वायरस वायरस आते हैं, जिनका हम वैज्ञानिक ख़त्म भी करते हैं, डॉक्टर साहब भी बहुत मेहनत करते हैं, भगवान का स्वरूप माना गया वैज्ञानिकों को भी, भगवान देवता को, पर लिमिट का हिसाब, हर चीज़ में लिमिट है, अनलिमिट जाओगे तो बहुत परेशानी आ जाएगी। तो वही चीज़ है। तो धन लाभ भी होगा तुला राशि वालों के लिए, तुला राशि वालों के लिए धन लाभ भी होगा। और उनके लिए विशेष उपाय है कि वो शिव की पूजा करे, माता पिताजी की सेवा करे, शुक्र ग्रह का जाप करे, दान करे, शुक्र ग्रह का जाप करे और दान करे तो बहुत अच्छा भी है, क्योंकि जो केतु है वो क्या है, अच्छा ग्रह है। जो राहु है वो अचानक धन देने वाला ग्रह भी है, है ना, बहुत पावरफुल भी है। तो थोड़ा अगर ध्यान करोगे तो आप ये माता की सेवा करोगे तो सूर्य चंद्र मजबूत होंगे, है ना। शिव की पूजा करोगे तो चंद्रमा ग्रह मजबूत होगा, अन्य ग्रह भी मजबूत होंगे। तो शुक्र ग्रह के जाप करोगे तो शुक्र मजबूत होगा। और आप कर्म करोगे तो वहाँ शनिदेव प्रसन्न होंगे, शनिदेव प्रसन्न हुए तो राहु केतु ज़्यादा कष्ट नहीं देते। और मैंने आपको बताया था, आप बोलते, आप, आप बोलोगे कि कैसे परेशान करते। देखो क्या होता है कि जैसे जन्म पत्रिका है तो लगन प्रतिदिन चेंज बदलता रहता है दिन, जैसे आज सोमवार है, कल मंगलवार, मंगलवार आ गया, परसों बुधवार आ गया, अगले दिन बृहस्पति आ गया, तो वैसे ही ग्रह की स्थिति, ग्रह वहीं बैठा है पर लगन के हिसाब से बदलता रहता है। जैसे कि सुबह दस बजे, तो उसके बाद दो तीन घंटे बाद बारह बज जाएंगे, तो वैसे क्या होता है कि जैसे मान को चलो कभी शुक्र यहाँ बैठे हुए, लगन बदलता रहता है, कभी लगन यहाँ यहाँ पे शुक्र आ गया इस स्थान में, शुक्र का ग्रह मतलब केतु बैठे हुए, कभी इस जगह केतु आ गए, कभी इस जगह केतु आ गए, लगन के हिसाब से चेंज होता रहता है। तो जिस टाइम समय आएंगे तो वहाँ जाके उस समय आपको धोखा मिलेगा।
ये होता है परिणाम, ठीक है। तो आप उपाय, उपाय करें। आपको अच्छी लगी वीडियो तो लाइक कर देना।